एक दिन नागौर के पादुकला पुलिस स्टेशन में एक फ़ोन आवा बीएसएफ का न्यू और खबर मिले कि बाकी इलाके को बीएसएफ को एक जवान शहीद हो गया। यह खबर शहीद के घर जा, सगला घर में मातम को माहौल हो जा। लेकिन एक गर्व की भावना भी रहे, शहीद है तो गर्व तो होना ही है। शहीद को पार्थिव शरीर घर है और जब अंतिम संस्कार को टाइम आवे जना भांत भांत का नेता, अधिकारी और पूरी सारी जनता बेड़ी होगी शहीद ने अंतिम विदाई दे और शहीद के अमर रहने का नारा भी लगा। अंतिम विदाई के थोड़े दिन बाद एक शहीद परिवार ने मिलने वाला फायदा के लिए सैनिक कल्याण बोर्ड नागौर बीएसएफ ने पत्र लिख की सैनिक को शहादत प्रमाण पत्र मंगवाओ, जिको सैनिक कल्याण बोर्ड ने तो कोई जवाब कौन मिले, लेकिन भी शहीद के घर बीएसएफ का न्यू एक पत्र आवे जी के अंदर की लिखेड़ो है कि थारो पति गोलियों शहीद को नहीं हो बल्कि आत्महत्या करी या पढ़ की पूरो परिवार सकतम आ जा। पहले बीएसएफ खुद शहीद बतावे और बाद में बी शहादत ने आत्महत्या करार देते। सैनिक कल्याण बोर्ड के लिखेड़े पत्र को जवाब बोर्ड ने न मिलकी शहीद का घर जा। फोरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक एक गोली लागते ही सैनिक की मौत होगी। पा भी सैनिक की छाती पर कुल चार गोलियां का निशान लादा। सैनिक की हैंडराइटिंग में लिखेड़ो एक सुसाइड नोट मिल है जिसमें खतरनाक बीमारी के कारण आत्महत्या करने की बात हो है, लेकिन पोस्टमार्टम में कोई भी बीमारी को कड़े कोई जिक्र ही कौन लादा। बीएसएफ के सैनिक की शहादत एक पहेली सी बन की रहेगी, जिन सुलझान के लिए शहीद की वीरांगना जम्मू kashmir का कुपवाड़ा तक जाना पड़ो और बड़े का कोर्ट कचहरियां का चक्कर काटना पड़ा। सगला दर्शकान राम राम, स्वागत है थारो jhalko rajasthan में। मेरो नाम है आदर्श और मैं बात कर रहा हूँ जम्मू kashmir का कुपवाड़ा में तैनात बीएसएफ का जवान किशनाराम गहलोत की शहादत की कहानी की। बाकी पूरी कहानी जानने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखियो। तो कहानी की शुरुआत हुआ एक फ़ोन जो 4 दिसंबर 2000 ने बीएसएफ का न्यू नागौर के पादुकला पुलिस स्टेशन में हुआ और बान सूचित करे कि नागौर का थारा इलाके का सैनिक किशनाराम गहलोत kashmir में आतंकी मुठभेड़ में शहीद होगा। पुलिस स्टेशन हूँ या खबर जाटावास में सैनिक परिवार के घर जा और दो दिन बाद 6 दिसंबर ने तिरंगम लिपटेड़ो शहीद को पार्थिव शरीर जाटावास पहुंचा। शहीद ने पूरो राजकीय सम्मान दियो जा। दिल्ली में सम्मान का पा शहीद को पार्थिव शरीर बढ़ियो फ्लाइट में जोधपुर ले आयो गयो और पा बढ़ियो जाटावास के पूरा रस्तम जगह जगह शहीद को सम्मान होयो।
और सैनिक और आम जनता शहीद किशनाराम अमर रहे का नारा भी लगाया। बी टाइम का एमएलए मांगीराम डांगा, तहसीलदार, बीडीओ और भी घणाई अधिकारी सब ले जान वाली गाड़ी के सागे सागे ही जाटावास तक आया। बड़े लगभग तीन हजार ज़्यादा लोगों की भीड़ इकट्ठा होगी और भी भीड़ के सामने बीएसएफ को सैन्य दल शहीद किशनाराम की शहादत की पूरी कहानी सुनाई। पा गांव के सरकारी स्कूल परिसर का माइन पूरा सम्मान का सागा गार्ड ऑफ ऑनर दे की बाको अंतिम संस्कार भी कर्यो गयो और स्कूल को नाम शहीद किशनाराम का नाम पर रखने को प्रस्ताव भी दियो गयो। और कुछ दिना का माइन अंतिम संस्कार वाली जगह पर एक चबूतरो भी बन के तैयार हो गो, जी पर बाद में शहीद की मूर्ति लागन वाली। बी के बाद और भी बड़ा बड़ा आदमी का बयान आया। जोधपुर महाराजा गज सिंह पत्र लिख के किशनाराम की शहादत पर गर्व महसूस करने की बात कही। बाके अलावा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी शहादत ने नमन करने के लिए पत्र लिखो और बी टाइम का जिला सैनिक कल्याण अधिकारी कर्नल धर्माराम विश्नोई भी कहो कि किशनाराम गहलोत शहीद होया ही और बाका परिवार ने तावड़ी शहीद परिवार ने मिलने वाली सगली सुविधा दी जैसी। सैनिक कल्याण बोर्ड nagaur शहीद परिवार ने मिलने वाली सुविधा के लिए आगे की कार्रवाई शुरू करी और बीएसएफ ने पत्र लिख की किशनाराम गहलोत की शहादत को प्रमाण पत्र मांगो, जिको सैनिक कल्याण बोर्ड ने कोई जवाब को मिलियो। पर शहीद वीरांगना गीता देवी बारे में बतायो कि 29 जनवरी 2001 ने बीएसएफ की बासठ बटालियन का डिप्टी कमांडेंट असिंग बोरा का नाम हो बाकन एक पत्र आयो जिम लिखेड़ो हो कि आपके पति किशनाराम गहलोत ने आत्महत्या की थी और वह दुश्मन की गोलियों के शिकार नहीं हुए, ऐसे में वे शहीद की श्रेणी में नहीं आते और अगर हमने ये बात सैनिक कल्याण कार्यालय नागौर को बता दी तो उन्हें आपसे कोई सहानुभूति नहीं रहेगी। आपको सुझाव दिया जाता है कि अब जिला सैनिक कल्याण बोर्ड से किसी भी प्रकार का पत्र व्यवहार नहीं करें तथा आपके पति के पेंशन से जुड़ी कार्रवाई भी शुरू कर दी गई है। गीता देवी बतायो कि यो पत्र पढ़िया पा बदनामी को डर लाग्यो जी का चालता एक बार तो आत्महत्या करने की जचकी, लेकिन पा जद आपका चारों टाबरा के बारे में सोचो तो कालजन पक्को करो और मन में जचा ली कि अब कौन डरूं और चाहे जो जा पति देश के लिए जान दी है तो बिन शहीद को दर्जो भी दिवा के ही रहस्यो। या मन में ठान की गीता देवी गृह मंत्रालय के सचिव और बीएसएफ के डीजी ने एक एप्लीकेशन भेजी, जी का जवाब में 4 जनवरी 2002 ने दिल्ली का बीएसएफ सेंट्रल ऑफिस का डिप्टी कमांडेंट जेएल मीणा एक पत्र भेज के बतायो, आरक्षक Kishnaram Gehlot BSF की बासठवीं बटालियन को 3-4 दिसंबर 2000 की मध्य रात्रि को बटालियन वाहिनी मुख्यालय में मृत पाया गया और कमांडेंट को उनके पास से हस्तलिखित सुसाइड नोट भी मिला, जिसमें लिखा था कि वह गंभीर बीमारी से ग्रसित होने के डर से सुसाइड कर रहे हैं। उस सुसाइड नोट की राइटिंग और हस्ताक्षर को किशनाराम की राइटिंग और हस्ताक्षर से मिलाने के लिए जम्मू kashmir फोरेंसिक विज्ञान प्रयोगशाला श्रीनगर भेजा गया। वहां से मिली रिपोर्ट के अनुसार दोनों हैंडराइटिंग मैच हुई है, इसलिए बीएसएफ इस नतीजे पर पहुंचा है कि स्वर्गीय आरक्षक किशनाराम की मौत आत्महत्या के चलते हुई है और उनकी मौत का कोई भी दोषी नहीं है। यो पत्र पढ़ के गीता देवी की हिम्मत टूट गई और वह हार मान ली।
एक अलावा चारों भी के हो, या तो गीता देवी अब आपका चार टाबरा को पालन पोषण कर सके ही, या आपकी लड़ाई नौर आगे बढ़ा सके। दोनों काम एक सागा करना बहुत मुश्किल हो। इसलिए गीता देवी ये लड़ाई बीच में ही छोड़ टाबरा की परवरिश के लिए मजदूरी करना चालू कर दियो। लेकिन यह कहानी अड़े खत्म को नहीं हुई। टाइम बीत्यो और 16 साल बाद गीता देवी को बड़ो बेटो विजय, जो पिता की शहादत के टाइम छह साल को हो, जवान होयो, आपके पिता ने सम्मान दिवाण के लिए कोशिश करनी चालू करी। सात ज़्यादा आरटीआई लगाई और मामले की जांच चालू करी। आरटीआई किसनाराम की पोस्टमार्टम रिपोर्ट निकलवाई, जिम बेरो पड़ियो कि किसनाराम की मौत 4 दिसंबर 2000 ने सुबह जल्दी एक बज के चालीस मिनट पर गोली लागण हुई। बाकी छाती पर चार पाँच इंच की दूरी पर कुल चार गोली लागेड़ी। अगर आदमी आत्महत्या करे तो इस हिसाब खुद पर अलग अलग जगह चार गोली चलानी मुमकिन को नहीं। अगर किसनाराम में गोली कौन चलाई तो कौन चलाई? और रिपोर्ट वो भी बेरो पड़ियो कि किसनाराम की मौत तो पहली गोली लागण ही होगी, तो मरिया पा और तीन गोली किसनाराम कहाँ चलाई? और सुसाइड नोट में गंभीर बीमारी को लिखेड़ो हो, गंभीर तो दूर बाका शरीर में तो कोई आम बीमारी भी कौन लाती। ये सारी बात मौत की पहेलिन और ज़्यादा उलझा दियो। गीता देवी बरोरू बीएसएफ ने पत्र लिखो और सुसाइड नोट, पुलिस रिकॉर्ड और फोरेंसिक जांच की रिपोर्ट की कॉपी मांगी। लेकिन अब की बार भी बीएसएफ का न्यू पल्ली जिसो जवाब मिलो कि मामले की जांच हो गई है और किसनाराम आत्महत्या ही करी ही, जो जानकारी थान चाहे है वह कौन मिल सके। लेकिन अब की बार गीता देवी हार कौन मानी और डेढ़ साल पहले जम्मू kashmir जाके बड़े का एसपी जुगल मिनास ने आपके पति की मौत को रिकॉर्ड मुहैया कराने के लिए एप्लीकेशन दी, जी पर एसपी साहब सीओ ऑफिस और कुपवाड़ा एसएचओ ने जांच करने को आदेश दियो। लेकिन कई दिन तक अठों भी कोई पुख्ता जवाब कौन मिलियो और बठे की फोरेंसिक लैब भी गीता देवी ने कोई भी जानकारी देने साफ मना कर दियो। परेशान होकर गीता देवी सीधो कोर्ट में जाने को फैसलो कर लियो और 23 अगस्त 2022 ने कुपवाड़ा कोर्ट में याचिका लगाई और कोर्ट दरख्वास्त करी कि किशनाराम गहलोत की मौत जुड़ेड़ा सगला कागज और जांच की स्टेटस रिपोर्ट गीता देवी ने मुहैया कराई जा। गीता देवी का वकील आसिफ गनी बतायो कि सब जज कुपवाड़ा यह याचिका स्वीकार करी और 24 अगस्त ने कुपवाड़ा पुलिस ने मामले की सगली स्टेटस रिपोर्ट कोर्ट में दर्ज कराने को आदेश दियो। जी के जवाब में छह महीना बाद पुलिस रिपोर्ट जमा करी और बतायो कि कुपवाड़ा पुलिस स्टेशन में किशनाराम गहलोत की शहादत या आत्महत्या जुड़ो कोई रिकॉर्ड को नहीं और इस मामले में कुपवाड़ा पुलिस थानों कदे कोई कार्रवाई भी कौन करी और बीएसएफ का किसनाराम जुड़ेड़ो कोई भी रिकॉर्ड कदे भी थाने ही कौन पूछो। लेकिन पुलिस ने फोरेंसिक लैब एक सीएफएसएल रिपोर्ट मिली। सीएफएसएल फोरेंसिक लैब की बा रिपोर्ट हुआ है जिन फोरेंसिक जांच जुड़ेड़ी सगली जानकारी हो। पुलिस भी जदी सीएफएसएल रिपोर्ट के बारे में कोर्ट ने बतायो तो बहुत हैरान हो के बतायो। बाको यो कहनो हो कि जब कोई केस ही कोनी और जांच के लिए थानों कदे कोई लेटर ही कौन गयो तो फोरेंसिक लैब या रिपोर्ट क्यों बनाई।
और यूं भी ज़्यादा हैरान करने वाली बात यह ही कि ये पूरी रिपोर्ट में सुसाइड नोट को कड़े कोई जिक्र ही को नहीं हो और अठे भी मौत को कारण चार गोली लागनो ही बताया गयो। गीता देवी सोचो कि कुपवाड़ा जाके या पहेली सुलझ जाएगी, लेकिन यह पहेली और ज़्यादा उलझ गई और नया सवाल खड़ा कर दिया। सब मैन तो यो कि अगर किसनाराम आत्महत्या करी तो अड़ेगा थाना में आत्महत्या जुड़ेड़ी रिपोर्ट क्यों बनी, और अगर आत्महत्या नहीं करी और शहीद होया तो बीएसएफ ने एक शहीद ने शहीद को दर्जो देने में क्या दिक्कत है। ई केस को आज भी कोई फैसलो को नहीं आया है। गीता देवी न्याय की उम्मीद में ई केस ने अब श्रीनगर हाईकोर्ट ले जाने की तैयारी में है। शायद बड़े जाके मृत किशनाराम की मौत की या पहेली सुलझ जा और जो इतना सवाल ही पूरा मामला में उठे ही बाको जवाब आपन मिल जाए। शायद भी सरकारी स्कूल को नाम बदल के शहीद किशनाराम का नाम पर राख्यो जा, जी को बस प्रस्ताव ही पास हो पायो, या फिर शायद भी चबूतरे की उडीक खत्म हुआ जड़े शहीद की प्रतिमा बनती बनती रहेगी, बा भी चबूतरे पर बन जा और पूरा गांव एक वीरांगना की हिम्मत न सलाम करे कि आपके पति का सम्मान की लड़ाई बा एकली लड़ी और बिम जीत भी हासिल करी। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करियो, क्योंकि थारो एक शेयर वीरांगना गीता देवी और जीत के बीच की दूरी थोड़ो कम कर सके।